तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं लास्ट रूल सर्वाइवल। तो गाइस आप में से काफ़ी भाई लोगों ने कमेंट करके कहा था कि भाई पर्पल कार्ड कब स्पॉन होता है पर्पल रूम में, और पर्पल रूम, ब्लू रूम और ग्रीन रूम में लूट कितनी देर में स्पॉन होती है, उसकी पूरी जानकारी दो और वीडियो बना के बताओ। तो गाइस आज मैंने आप सभी के लिए वीडियो बना दिया है। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि पर्पल कार्ड कितनी देर में, कितने टाइम में स्पॉन होता है रूम में और लूट कितनी देर में स्पॉन होती है। तीनों रूम की बात करेंगे, पर्पल, ग्रीन और ब्लू, ठीक है। तो वीडियो के साथ बने रहिए और अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से यार लाइक कर दीजिए। इसके साथ साथ मैं आप सभी को बता दूं कि यही वीडियो हमारा फेसबुक पर भी आएगा, तो इसलिए वहां पर भी जाके हमारा वीडियो देख लेना। और अगर फेसबुक पे अभी तक आपने हमें फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाके यार फॉलो कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। तो गाइस पहले बात करते हैं हम लोग ग्रीन रूम की, कि ग्रीन रूम में कार्ड कब स्पॉन होता है और ग्रीन रूम में लूट कितनी देर में आती है। गाइस मैं जानकारी देने से पहले आप सभी को एक बात बताना चाहता हूं कि जो मैं आज जानकारी देने वाला हूं ये सिर्फ ऑफिशियल सर्वर के लिए है, ना कि सोशल सर्वर के लिए। जैसे कि ग्लोबल रैंक हुआ और बाकी जितने भी रैंक सर्वर है, स्टैंडर्ड सर्वर है, ब्लेडी सर्वर है और प्रोटेक्ट सर्वर है, इन सभी में ये सब मतलब एक तरह से ऑफिशियल सर्वर है। तो इसमें जितने टाइम में कार्ड आता है रूम में और जितने टाइम में लूट आती है उसी की जानकारी आज मैं देने वाला हूं। तो इसीलिए सोशल पे मत जाना, क्योंकि सोशल में क्या है कि एडमिन अपने हिसाब से उसको सेट करता है। गाइस क्या है कि मतलब सोशल सर्वर में तो 60 सेकंड में लूट भी स्पॉन हो जाती है और कार्ड भी आ जाता है, ठीक है। तो वो एडमिन पे डिपेंड करता है कि वो कैसा सर्वर बना रहा है। अब मैं ये बात इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि कुछ भाई लोग बाद में बोल देंगे कि भाई आपने जैसे बताया वैसे सोशल सर्वर में तो ये चीज़ मिल रही है, ये चीज़ नहीं मिल रही, ये बात आ सकती है। तो इसीलिए मैंने पहले ही क्लियर कर दिया है। गाइस इस तरह का वीडियो मैं पहली बार नहीं बना रहा हूँ। आप सभी जानते हैं कि मैं आपको काफ़ी तरह के गाइडलाइन के वीडियो देता हूँ बना के, और साथ ही साथ आपको काफ़ी ज़रूरी जानकारी भी देता हूँ। और कोई शायद आपको इतना कुछ बताता होगा, लेकिन ये मैं सब कुछ एक तरह से व्यूज़ पाने के लिए नहीं करता हूँ गाइस। ये एक तरह से मेरा एक सपना है कि किसी टाइम पे कभी ना कभी, जैसे कि मैं लास्ट रूल्स खेलना ही बंद कर दूँ, तो आप लोग मुझे एक तरह से मन में याद ज़रूर रखोगे कि भाई वो भी एक बंदा तो था यार जो मतलब बहुत ही मस्त वीडियो बनाता था और हमें पूरी जानकारी देता था। वैसी जानकारी ना कोई दिया है ना कोई देगा, ये बात रहेगी गाइस। इसीलिए मैं ये वीडियो बना के आपके सामने लाता हूँ। एक बात और है कि मैं अपने सब्सक्राइबर की जो मर्जी होती है उस पर ध्यान देता हूँ गाइस, तो इसलिए मैं हर तरह के वीडियो बनाता हूँ और आपको जानकारी देता हूँ। बाकी और जितने भी लोग हैं, चाहे से कितने भी बड़े बड़े प्लेयर हैं, वो ऐसी जो जानकारी है ना आपसे छुपा के रखेंगे। पता है क्यों? उसमें उनका फ़ायदा है। अगर आपको ये जानकारी पता लग जाएगी तो आप भी रूम करने लग जाओगे। एक तरह से जो हमारे वीडियो देखेंगे, जैसे मान लो 2000 लोग हमारा वीडियो देख लिए तो उनको पूरी जानकारी हो जाएगी, फिर उसके बाद में वो भी ये सब कुछ करने लग जाएंगे।
तो उससे दूसरे लोगों को, जो बड़े लोग हैं, जो प्रो मानते हैं खुद को, उनको दिक्कत होने लग जाएगी ना भाई, उनको लूट मिलना बंद हो जाएगी। जैसे कि मैंने फार्मिंग पे वीडियो बनाया था अभी कुछ दिन पहले, तो उसके लिए भी ये कमेंट आ गया था कि अब भाई फार्मिंग भी मिलना बंद हो जाएगी मैप में, क्योंकि तुमने वीडियो बना दिया। तो बस वही बात है, मैं पब्लिक के सामने सब कुछ बताता हूँ अपने सब्सक्राइबर को। तो पहले बात कर लेते हैं ग्रीन कार्ड की, क्योंकि ग्रीन कार्ड रूम में नहीं मिलता है, अलग-अलग जगह पे मिलता है। जैसे कि गैस स्टेशन हुआ, गैराज हुई, ऐसी जगह पे ग्रीन कार्ड हमें मिलता है। तो वो मिलता है गाइस 10 मिनट में। आप लोग याद रखना, 10 मिनट में कार्ड दोबारा स्पॉन हो जाता है। जैसे कि एक गैराज पे मैं गया, वहाँ पे मैंने कार्ड उठा लिया और मैं चला गया। उसके बाद में जब मैं दोबारा 10 मिनट बाद में आऊँगा तो वहाँ पे कार्ड आ जाएगा। इसका मतलब ये है। अब बस आप लोग मेरी बात पे ध्यान देना जो मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। बाकी वीडियो में तो बस मैंने वीडियो तो ऐसे ही बनाया है क्योंकि मुझे वॉइस ओवर करना था, तो आप लोग समझ जाओगे, ठीक है। अब बात करते हैं गाइस ग्रीन रूम में लूट कितनी देर में आती है। तो मैं बताना चाहता हूँ आप सभी को कि ग्रीन रूम में 45 मिनट में लूट आती है। मान लो मैंने ग्रीन रूम ओपन किया, उसमें सारी लूट लेकर मैं निकल गया हूँ बाहर, उसके 45 मिनट बाद में दोबारा पूरी लूट स्पॉन हो जाएगी गाइस, ओके। अब बात करते हैं गाइस ब्लू कार्ड की कि ब्लू कार्ड कितनी देर में आता है रूम में। तो मैं बताना चाहता हूं आप सभी को कि 2 घंटे में ब्लू कार्ड आपको ग्रीन रूम में मिल जाएगा। ग्रीन रूम में मिलता है ना, तो ग्रीन रूम में 2 घंटे में कार्ड दोबारा स्पॉन हो जाता है। जैसे कि मान लो आपने रूम किया, उसमें आपने ब्लू कार्ड ले लिया, उसके 2 घंटे बाद में जब आप दोबारा जाओगे तो आपको कार्ड मिल जाएगा, ओके। तो गाइस कार्ड मिलने की बात मैंने आप सभी को बता दी है। अब मैं ये बताता हूँ आप सभी को कि ब्लू डोर में लूट कितनी देर में स्पॉन होती है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 1 घंटे में लूट स्पॉन हो जाती है ऑफिशियल सर्वर में। जैसे कि आपने रूम किया ब्लू वाला और उसके 1 घंटे बाद में जब आप जाके देखोगे तो पूरी लूट आ जाएगी और आप फिर से रूम कर सकते हैं। बाकी अब बात करते हैं गाइस पर्पल रूम की। पर्पल रूम सबसे ज़्यादा खास होता है, सबसे ज़्यादा बढ़िया लूट देता है, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। पर्पल कार्ड आपको ब्लू रूम में मिलेगा, ये तो आप सभी को पता ही है, लेकिन कितनी देर में मिलेगा वो मैं आप सभी को बता देता हूँ। 3 घंटे में आपको पर्पल कार्ड मिलेगा ब्लू रूम में, ठीक है। मतलब 3 घंटे का टाइम होता है स्पॉन होने का कार्ड का। अब अभी भी अगर कोई भाई नहीं समझा तो मैं बता देता हूँ दोबारा। जैसे कि मैंने ब्लू रूम ओपन किया, उसमें मुझे पर्पल कार्ड मिल गया। अब उसके फिक्स 3 घंटे बाद में अब जब आप जाके देखोगे तो आपको कार्ड मिल जाएगा। उसी टाइम पे स्पॉन होगा जिस टाइम पे मैंने कार्ड उठाया था वहाँ से, ओके। तभी से टाइम शुरू हो जाता है। तो जैसे कि आपने दिन में 3 बजे रूम किया, आपने कार्ड लिया, तो शाम को 6 बजे दोबारा कार्ड स्पॉन हो जाएगा ब्लू रूम में, ओके। अब आप लोग समझ गए होंगे।
अब मैं बता देता हूँ गाइस आप सभी को कि पर्पल रूम में लूट कितनी देर में स्पॉन होती है, क्योंकि आप लोग ये भी पूछ रहे थे कि भाई लूट स्पॉन होने का भी टाइम बताना आप वीडियो में। तो देखो दो घंटे का टाइम होता है, दो घंटे में पर्पल रूम में लूट आ जाती है, एडवांस एमओ चेस्ट तक भी आ जाता है, ठीक है। ये पूरी लूट की बात चल रही है अभी। तो हर एक मतलब हर दो घंटे में लूट आपको मिल जाएगी। जैसे कि मैंने पर्पल रूम ओपन किया और जैसे कि अभी दिन के दो बजे हुए हैं, तो चार बजे पूरी लूट आ जाएगी एडवांस एमओ चेस्ट के साथ में। बाकी पर्पल रूम में कोई कार्ड तो मिलता नहीं है, तो इसलिए बस सिर्फ लूट ही मिलती है, तो इसलिए लूट आपको हर दो घंटे में मिल जाएगी। बाकी ये जो भी जानकारी मैंने आप सभी को बताई है, ये मैं मतलब एक तरह से अपने मन से फेंक नहीं रहा हूँ, ये मैंने एक तरह से पूरा लास्ट रूल्स का एक चार्ट निकाला है और जो मतलब लास्ट रूल्स वालों ने खुद ने मुझे दिया है एक तरह से ये मान लो, और उसी में purple card, green card, blue card और जितने भी ये कार्ड है तीनों, इनकी पूरी जानकारी है मेरे पास में, ठीक है। तो उसमें सारा टाइमिंग और रिफ़्रेश टाइम ये सब कुछ लिखा हुआ है, तो उसी में से मतलब पता करके मैंने आप सभी को ये जानकारी दी है और ये वीडियो बनाया है। तो इसलिए इसमें वीडियो में कुछ भी गलत नहीं है, क्योंकि मैं कुछ भी अगर वीडियो बनाता हूँ तो पहले खुद चेक करता हूँ गाइस। असल में एक बात बताऊँ गाइस मैं आप सभी को कि मैंने जब ये वीडियो बनाने की सोची ना, तो मुझे खुद को भी सही से याद नहीं था कि असल में लूट कितनी देर में स्पॉन होती है और कार्ड कितनी देर में आता है। हाँ, थोड़ा-थोड़ा ऐसे याद था कि तीन घंटे में पर्पल कार्ड आता है, बस थोड़ा-थोड़ा याद था, लेकिन पक्का नहीं था। फिर मैंने अपने दोस्तों से पूछा तो उन्हें भी बिल्कुल पूरी तरह से पक्का पता नहीं था। तो मैं यार सोच में पड़ गया कि यार ये वीडियो फिर आप सभी के लिए कैसे बने। उसके बाद में मैंने जानकारी की और फिर लास्ट रूल्स वालों से मैंने कुछ ये चार्ट लिया, उसमें मुझे पता चला, तो मैं फिर उसके बाद में आप सभी को जानकारी दे पाया। तो लास्ट में एक बार फिर से मैं दोहरा देता हूँ, ग्रीन कार्ड स्पॉन होने का टाइम है दस मिनट, ब्लू कार्ड स्पॉन होने का टाइम है दो घंटे, पर्पल कार्ड स्पॉन होने का टाइम है तीन घंटे, और ग्रीन रूम में लूट स्पॉन होती है पैंतालीस मिनट में, ब्लू डोर में लूट स्पॉन होती है एक घंटे में, और पर्पल डोर में लूट स्पॉन होती है दो घंटे में। तो ये जो वीडियो है ये मैंने अभी बनाया है इस टाइम पर, मतलब तो इसलिए इसी टाइम के हिसाब से आप लोग देखो। आने वाले टाइम में अगर गेम कुछ बदलाव कर देता है कार्ड में या फिर ये लूट में, तो वो मैं नहीं जानता भाई। मैं तो अभी दो हज़ार तेईस में वीडियो बना रहा हूँ, तो इसी के हिसाब से आप लोग देखना, क्योंकि आने वाले टाइम में भी हो सकता है लोग ये वीडियो देखें और फिर उसके बाद बोल दें कि भाई ये तो आपने गलत बनाया है। तो ऐसा नहीं है, ये दो हज़ार तेईस का वीडियो है, तो इसीलिए इस टाइम पे लूट ऐसे ही स्पॉन हो रही है।
तो गाइस आप सभी को ये वीडियो आज का ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया हो तो यार लाइक करना मत भूलना, क्योंकि ये जानकारी बड़ी मुश्किल से मिली है, ठीक है। तो इसलिए ऐसी जानकारी आप भी जानते हो यार, कोई ऐसे आसानी से तो निकल नहीं सकती है, बहुत मुश्किल आई मुझे भी, और अंत में ये जानकारी मिली और मैंने आप सभी के लिए वीडियो बनाया, और कोई बनाएगा भी नहीं है, आप भी जानते हो यार गाइस। तो इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और साथ ही साथ जितने भी भाई लोग हैं जिन्होंने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आज देख लो मैंने आप सभी के लिए बिल्कुल खास वीडियो बनाया है। इस वीडियो की सभी, सभी लोगों को ज़रूरत पड़ेगी जितने भी लास्ट रूल्स खेलते हैं। तो बस सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि ऐसे वीडियो मैं बनाता रहता हूँ। तो हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय। और गाइस एक बात और बताना चाहता हूँ आप सभी को कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, और वहाँ पे भी हमारे वीडियो देखिए, हमें सपोर्ट कीजिए। और फेसबुक पेज का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वैसे तो सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन को आप लोग चेक किया कीजिए, उसमें मैं फेसबुक पेज का लिंक भी देता हूँ, डिस्कॉर्ड का लिंक भी देता हूँ, और बाकी मेरी आईडी की भी जानकारी देता हूँ, तो इसलिए चेक किया कीजिए।